जो कुछ भी मेरे साथ किया है उसके बाद कोई भी होता तो अपसेट ही होता तो उनका अपसेट होना बिर्कुल जाया जाया है उनको समझ में नहीं आ रहा है कि हो क्या आ रहा है तो डेफिनितली अपसेट है अभी सिमर के मुपर इक हसी सी तबी उखे और पापी जेता है। अब सिमर के चहरे पर हसी क्यों है? यह सब तो सस्पेंस है और मैं हमेशा बोलती हूं कि जितना आप देखते हैं शूट करते हुए उतना ही हमारे पास आता है। तो समर के चेहरे पर एक मुस्कुराहत है और उस मुस्कुराहत के पीछे का राज जानने के लिए देखिये साड़े पांच बजे मंडे टू फ्राइडे सासुराल समर का और का और कालर्स प्रभी की ये कौन है जो आगी है उसे सारी चीजे पता भी है कि कैसे मैंने सिमर को मारा था क्या क्या किया था तो वो एक डर है कि ये है कौन बहरूपी जो बनके आई है ये नकली सिमर है कोई हम शकल है कुछ समझ में नहीं आ रहा है इसलिए भैरवी थोड़ी अभी भौकलाई हुई है और पर उसके दिमाग में एक है कि मुझे कोई गल्ती नहीं करनी है इसलिए थोड़ा चोकरना र जो लग रहा है कि ये सिमर नहीं है बहरूपी को यही लग रहा है क्योंकि थोड़ा बहुत उसमें बदलाओ है उसकी बात करनी की धंग में थोड़ा बदलाओ है तो इसलिए पर पता नहीं कौन है यही जानने की कोशिश कर रही हूँ मैं जहां एक तरफ भेरवी के लिए खत्रे की भेंटी है वैसी दूसरी तरफ पूरे भादलाओ फरिवार के लिए अपर खुशी का मतलब भक्त है अब सातने पूजा भी होने वाली है और पूजा में मेरे साथ कुछ अजीबी होगा क्योंकि अब ये सिमर बन के आई है तो जा हां बहुत सारे शडियंत्र दिमाग में अभी चल रहा है पता नहीं कौन सा पासा पहला फिकूंगी मैं ये तो अभी मैंने डिसाइड नहीं किया आपर ओविसली शडियंत्र तो दिमाग में चल रहा है